हेलो दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं जिस गाड़ी के बारे में, वो है मारुति सुजुकी की एस्प्रेसो। ये वो गाड़ी है जो कुछ गाड़ियाँ होती हैं जिनका कॉन्सेप्ट अच्छा होता है, गाड़ियाँ भी बढ़िया होती हैं, लेकिन वो अच्छा कर नहीं पाती हैं, मार्केट में वो चल नहीं पाती हैं। ठीक उन्हीं में से एक ये गाड़ी भी समझ लो। अब ये गाड़ी चल क्यों नहीं पाई, उसका एक कारण ये है क्योंकि ये 2019 कोरोना के टाइम पे गाड़ी लॉन्च हुई थी, जिस वजह से ये गाड़ी मार्केट में चल नहीं पाई। बाकी गाड़ी बहुत अच्छी है, छोटी इसका डायमेंशन जो वो है गाड़ी का रेडियस भी बहुत बढ़िया है, टर्निंग रेडियस बहुत अच्छा है, छोटा डायमेंशन बहुत अच्छा है और SUV का फील देती है ये गाड़ी। मारुति ने कहा भी यही है कि ये mini SUV हमने लॉन्च की है, जो लोग बड़ी SUV अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं वो इसकी तरफ जा सकते हैं। गाड़ी बाकी आपको लग रहा होगा देखने में एक ऐसा क्या एक छोटी सी यार एक ऐसी गाड़ी है डब्बे जैसी, लेकिन मेरी बात का यकीन करो, आप भरोसा रखो, आप एक बार इस गाड़ी का टेस्ट ड्राइव लो और फिर आप इसे फील करके देखना, इसके अंदर बैठ के देखना कि आपको अपने आप ही लगेगा कि हाँ जी ये गाड़ी बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है। इतनी कंफर्ट सीटें हैं इसकी अंदर, इतना अच्छा स्पेस है गाड़ी में और आप लॉन्ग रूट पर लेकर जाओगे तो आपको कहीं भी किसी भी प्रकार की कोई तकलीफ़ नहीं होने वाली। जैसे आप स्विफ्ट में या फिर बलेनो में बैठते हो तो आपके एक स्पाइन में थोड़ा सा लॉन्ग रूट पे दर्द होने लग जाता है, वो चीज़ इस गाड़ी के अंदर कहीं नहीं मिलेगी आपको। ये देखो चारों तरफ से गाड़ी घुमा के दिखाई जा रही है, कितनी बढ़िया प्यारी लग रही है और SUV जैसा ही इसका लुक दिया गया है। छोटी स्कॉर्पियो कह लो, स्कॉर्पियो की बच्ची कह लो या कुछ भी कह लो, गाड़ी बहुत अच्छी है। गाड़ी के अंदर आपको 1000 सीसी का इसमें कंपनी प्रोवाइड करती है और पीछे से देखो गाड़ी का कितना बेहतरीन लुक लग रहा था। अब मैं बात करता हूँ इसके टायर की। टायर जो है इसमें 14 इंच के आपको कंपनी टायर प्रोवाइड करती है। एक बार इसके अंदर से और आपको गाड़ी का इंटीरियर दिखा दिया जाता है। भाई छः लाख के रेंज में, पाँच साढ़े पाँच के लाख के रेंज में ये जो गाड़ी आपको मिल रही है वो सबसे बेहतरीन गाड़ी है। ये देखिए इसका जो अंदर का इंटीरियर है कुछ इस तरीके का इसका अंदर का इंटीरियर है। अच्छा एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ, जो मेरे भाई ये गाड़ी अगर लेने की सोच रहे हैं तो कंपनी इस पर अच्छा खासा मोटा डिस्काउंट भी दे रही है। आप ये समझो कि करीब करीब नहीं तो अभी पीछे दिसंबर में इस पर एक सवा लाख रुपए का तक का इस कंपनी ने इस पर डिस्काउंट दिया था। अब आप भी अभी डीलरशिप पे कहीं अगर जाओगे, पता करोगे तो आप उनसे ये पूछना कि इस पर कितना डिस्काउंट चल रहा है और कितनी इसके साथ एसेसरी फ्री दे रही है। हर डीलरशिप से ये आ रहा है कि इसमें एसेसरी भी फ्री मिल रही है और कंपनी का डिस्काउंट पचास साठ हज़ार का वो अलग चल रहा है। बाकी कम गाड़ी में फीचर बहुत अच्छे हैं, जो भी पावर विंडो के माउंट कंट्रोल हैं सब यहाँ पे स्टीरियो के नीचे ही दे रखे हैं और स्टोरेज भी कम इसमें गाड़ी में बहुत अच्छी दे रखी है। और आपको अभी मैं पीछे डिग्गी में दिखाऊंगा, सीएनजी किट के बाद भी कितना अच्छा स्पेस इस गाड़ी में बच जाता है। आप यकीन मानो गाड़ी में के केबिन में पूरा अच्छा स्पेस कंपनी ने पूरा ध्यान रख रखा है कि कहीं भी किसी भी तरीके की बंदे को, पैसेंजर को या ड्राइवर को तकलीफ़ ना हो। बाकी गाड़ी में आपको अच्छा खासा स्टेयरिंग मिल जाता है जो कि आपको काफ़ी स्मूथ लगने वाला है। और गाड़ी में ये स्टीरियो लगा हुआ है, मैनुअल स्टीरियो है और साथ ही इसमें जो है ये डिजिटल मीटर जो मारुति का आ रहा है वो डिजिटल मीटर लगा हुआ है। देखो भाई, मैं केवल एक बात ये कहना चाहूँगा कि जो भी लोग वैगनार या सेलेरियो या फिर ऑल्टो के टेन या फिर आप इग्निस की तरफ जा रहे हो तो उस सबसे बढ़िया option केवल ये है कि आप एस्प्रेसो की तरफ जाइए। ये मत सोचिए कि ये गाड़ी चली नहीं है या कुछ भी सही, गाड़ी बहुत बेहतरीन है। इग्निस में आपको 1200 सीसी का इंजन मिलता है, लेकिन इसमें आपको 1000 सीसी का इंजन मिल जाता है। बस ये है, बॉडी स्ट्रक्चर दोनों का लगभग लगभग सेम ही है। अंदर का बॉडी केबिन का स्पेस भी इग्निस से बेहतर है एस्प्रेसो में। और दूसरी बात ये है कि ये आपके बजट में बहुत अच्छा पड़ जाएगी, पाँच साढ़े पाँच लाख में आपको ये गाड़ी आपको मिल जाएगी और ये सबसे बेहतरीन option है। जैसा कि मैंने पहले बताया भी था कि इसमें सिलेंडर के बाद आप एक छोटा कैरी बैग बढ़िया तरीके से आप रख सकते हो और इतना स्पेस इस गाड़ी में दिया हुआ है। बाकी सब आपकी मर्जी है, जो आपको अच्छा लगे वो करिए। मेरे हिसाब से तो गाड़ी में बहुत बढ़िया option यही है कि साढ़े पाँच लाख में आपको ये गाड़ी जो मिल रही है। देखिए पीछे में भी, देखिए पीछे मैं बैठा हूँ, मेरी पाँच फुट आठ इंच हाइट है और उसके बाद भी कितना स्पेस है गाड़ी में। भाई मैं सच बता रहा हूँ, आप रिलैक्स हो जाओगे गाड़ी को लेके, बिल्कुल सीट आपको ऐसा लगेगा कि हाँ अभी कहीं भी आपको कॉम्प्रोमाइज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एक लॉन्ग रूट पे जाओगे तो भी आपको बिल्कुल टेंशन फ्री जाओ कि ऐसा नहीं है कि आपकी कमर की रीढ़ की हड्डी में दर्द होने लग गया या ऐसे घिचपिच घिचपिच जैसा माहौल रहेगा, बिल्कुल कहीं ऐसा आपको देखने को नहीं मिलेगा। गाड़ी गाड़ी के केबिन में स्पेस का अच्छा खासा ध्यान दिया गया है। और रही बात मारुति की, तो माइलेज और इसमें सब में ये सबसे बेहतरीन गाड़ी है ही है। और लुक वाइज भी ये ऐसे ये बात नहीं है कि लुक इसका कोई ज़्यादा गया गुजरा लुक हो, लुक में भी ये अच्छी खासी लगती है। और बाकी जब अच्छी गाड़ी अच्छी चीज़ नेगलेक्ट कर दी जाती है तो थोड़ा सा उसका दुख होता है कि भाई देखो अच्छी चीज़ थी और ये पब्लिक ने नकार दी। और बाकी मेरा बस ये कहना है कि जो भी पाँच साढ़े पाँच तक की रेंज में गाड़ी सर्च कर रहे हैं या छः तक की रेंज में सर्च कर रहे हैं, वो एक बार इस गाड़ी को ज़रूर देखें। आप मेरे यकीन मानिए निराश नहीं होंगे। बाकी आपकी मर्ज़ी। धन्यवाद।